देख बिना ब्रेक, डाउंलोड दाक आप और कोई रास्ता नजर नहीं आ रहा है तो श्री हरी की शरण ने श्री हरी के एक मंत्र का जाप आपको तनाव से मुक्ति दिला सकता है भगवान विश्णु की कृपा पाने के लिए खासतोर पर विश्णु गायितुरी मंत्र महा मंत्र माना गया है क्योंकि जगत जन्नी गायत्री की 24 देव शक्तियों में भगवान विश्णु एक है इस महमंत्र के स्मरण मात्र से सारे कारे बाधा, दुख और संताब दूर हो जाते हैं तो चलिए आपको बताते हैं विश्णु गायत्री मंत्र और विश्णु पूजा की आसान विधी केसर, चंदन, फूर, तुलसी की माला, पितामबर वस्त्र, कलावा, फल चड़ाए केसरिया भाट, खीर या दूर से बने पकवान का भोग लगाए धूप और दीप जलाकर पीले आसन पर बैठें तुलसी की माला से विश्णु गायत्री मंत्र की एक, तीन, पांच या ग्यारा माला का जाप करें विश्णु गायत्री मंत्र है ओम नारायन विधमहे, वासु देवाई धीमही, तन्नु विश्णु प्रचो ध्यार श्रीहरी से यश, प्रत्रिष्ठा और उन्नति के कामना करें, पूज़ा और मंत्र चाप के बाद भगवान की धूप दीप और कपूर से आर्ति करें, देवस नान कराया जल यानि चर्णाम्रित और प्रसाद ब्रहन करें कोई वरत रखता है, तो कोई भजन कीरतन करता है, और कोई श्रीहरी को मंत्रों से प्रसंद करने के प्रतुन करता है, जो दुशी कहते हैं कि भगवान विश्णु के कृपा पाने के लिए विश्णु गायत्री मंत्र परमफलदाई है, लेकिन अगर आप विश्णु गायत पीला वस्त्र धरन करें, भगवान शुरिहरी की प्रतिमा को पंशामरित और गंगाजल से स्नान करें, भगवान को फल, फूल, केसर, चंदन और पीला फूल चढ़ाएं, पूजन के बाद शुरिहरी की आर्ती करें, ओम नमो नारायनाय या ओम नमो भगवते वासु देवाय म पांतुर जपें ये उसके बाद भगवान से अपनी मनु कामना कहीं। बड़ा दिव्य और चमतकारी है शुरीहरी का नाम। सच्चे मन से शुरीहरी का नाम जपने वालों की हर अभिलाशा पूरी हो चाती है। तो आप हमारे सत बने रहें। आगे हम आपको शुरीहरी के शाले ग्राम सरूप की महिमा बताएंगे। देखते रहें आप धर।